हेलो दोस्तों, welcome to study universe, Madhya Pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज है 1 जून 2019 और यह हमारी 165वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी बताते हैं तो वो भी आपको याद रखने हैं। तो दोस्तों, आपको अगर एमपीजी के और करंटअफेयर्स से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में किस राज्य में हाई स्पीड की ट्रेनों के ट्रायल के लिए कॉरिडोर बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है उत्तर प्रदेश। हाल ही में उत्तर प्रदेश में हाई स्पीड की ट्रेनों के ट्रायल के लिए एक कॉरिडोर बनाया गया है। दोस्तों, रेलवे के अनुसार अब नई ट्रेन और अपग्रेडेड इंजन के ट्रायल के लिए कॉरिडोर पर ट्रैफिक ब्लॉक करने या किसी ट्रेन को रद्द करने की जरूरत नहीं होगी। यूपी के खुर्जा और भाऊपुरा के बीच 343 किलोमीटर लंबे ट्रैक बनाया गया है। दोस्तों, यह कॉरिडोर देश में बनने वाली हाई स्पीड नई ट्रेनों से लेकर हर तरह के इंजन के ट्रायल के लिए वरदान है। दोस्तों, 250 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड की ट्रेन का ट्रायल इस कॉरिडोर पर किया जा सकता है। दोस्तों, अब बात आई है उत्तर प्रदेश की, तो आपको मैप में उत्तर प्रदेश के बारे में बता दें। मैप में ये जगह उत्तर प्रदेश को दर्शाती है। उत्तर प्रदेश की स्थापना 24 जनवरी 1950 में की गई थी। गवर्नर हैं राम नाईक। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ और राजधानी है लखनऊ। तो दोस्तों, इतना आपको उत्तर प्रदेश के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस किसे मध्य प्रदेश सामाजिक न्याय विभाग पीएस बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है जे एन कसोटिया। हाल ही में जे एन कसोटिया को मध्य प्रदेश सामाजिक न्याय विभाग पीएस बनाया गया है। इसके अलावा दोस्तों, स्क्रीन पर आपको कुछ और नाम दिख रहे होंगे, इनके बारे में भी आपको बता दें तो राजेश राजौरा को पीएस उद्योग नीति और नर्मदा घाटी विकास का पीएस बनाया गया है। अजीत केसरी को पीएस किसान कल्याण कृषि विकास और सहकारिता बनाया गया है और अशोक शाह को मध्य प्रदेश प्रशासन का पीएस बनाया गया है। तो इतनी नियुक्तियों के बारे में आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किन दो पाकिस्तानी लड़कियों ने टाइड पर्वत फतेह किया है? तो इसका सही ऑप्शन है अमीना हनीफ और सिद्दीकी बैतूल ने। यहाँ पर बैटूल है। दोस्तों, पाकिस्तान की इन दो लड़कियों ने हाल ही में टाइड पर्वत फतेह किया है। दोस्तों, पाकिस्तान के घांचे शहर में रहने वाली 15 वर्षीय अमीना हनीफ और सिद्दीका बटूल जो 17 साल की हैं, इन दोनों ने हाल ही में बारह हजार एक सौ अंठानवे फीट ऊंचे पर्वत यानी टाइड पर्वत को फतेह किया है। दोस्तों, ये टाइड पर्वत स्पेन का सबसे ऊंचा पर्वत है। तो इतना आपको इस टाइड पर्वत के बारे में याद रखना है। पाकिस्तान की दो लड़कियां हनीफ, अमीना हनीफ और सिद्दीका बटूल ने यह पर्वत फतेह किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कब विश्व तंबाकू निषेध दिवस मनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है 31 मई। हाल ही में 31 मई को विश्व तंबाकू निषेध दिवस मनाया गया है। दोस्तों, इस दिन तंबाकू या उसके उत्पादों के उपभोग पर रोक लगाने या इस्तेमाल को कम करने के लिए लोगों को जागरूक किया जाता है। इस दिन का मुख्य उद्देश्य लोगों को तंबाकू से होने वाले स्वास्थ्य नुकसान के विषय में अवेयरनेस फैलाना है। दोस्तों, 2019 में विश्व तंबाकू निषेध दिवस की जो थीम थी वो आपको बता दें तो 2019 में थीम थी तंबाकू और फेफड़ों का स्वास्थ्य। ये थीम आपको याद रखनी है। दोस्तों, एक और इंपोर्टेंट फैक्ट आपको बता दें, उन्नीस सौ सतासी में पहली बार यह दिवस मनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है जगन मोहन रेड्डी। हाल ही में जगन मोहन रेड्डी आंध्र प्रदेश के नए मुख्यमंत्री बने हैं। दोस्तों, अब बात आई है आंध्र प्रदेश की, तो आपको मैप में आंध्र प्रदेश के बारे में बता दें। दोस्तों, मैप में ये जगह आंध्र प्रदेश को दर्शाती है। आंध्र प्रदेश की स्थापना 1 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन में की गई थी। गवर्नर हैं ई एस एल नरसिम्हा। दोस्तों, हाल ही में नए मुख्यमंत्री बने हैं। चूंकि ये स्लाइड पुरानी है इसलिए यहाँ पर चेंज करके यहाँ पर आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री बने हैं जगन मोहन रेड्डी और आंध्र प्रदेश की राजधानी है हैदराबाद। तो इतना आपको आंध्र प्रदेश के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में बीसीसीआई ने किस खिलाड़ी पर तीन माह का प्रतिबंध लगाया है? तो इसका सही ऑप्शन है रिंकू सिंह। हाल ही में रिंकू सिंह पर बीसीसीआई ने तीन माह का प्रतिबंध लगाया है। दोस्तों, भारतीय ए टीम और यूपी के रणजी खिलाड़ी रिंकू सिंह को अबू धाबी में गैर अधिकृत टी ट्वेंटी लीग का हिस्सा बनने के आरोप में बीसीसीआई ने तीन माह का प्रतिबंध लगाया है, यानी इन्हें तीन माह के लिए निलंबित कर दिया गया है। साथ ही इन्हें भारतीय टीम ए से भी हटा दिया गया है। दोस्तों, अब बात आई है बीसीसीआई की, तो आपको बीसीसीआई के बारे में बता दें।
दोस्तों, बीसीसीआई का full form board of control for cricket in India होता है। इसकी स्थापना 1928 में की गई थी। दोस्तों, इसके प्रेसिडेंट हैं सी के खन्ना। तो इतना आपको इसके बारे में यानी बीसीसीआई के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय शिमला समर फेस्टिवल 2019 में मध्य प्रदेश का कौन सा लोक नृत्य प्रस्तुति देगा? तो इसका सही ऑप्शन है बुंदेली लोक नृत्य। अंतर्राष्ट्रीय शिमला समर फेस्टिवल 2019 में मध्य प्रदेश का बुंदेली लोक नृत्य प्रस्तुति देगा। दोस्तों, भारतीय सरकार संस्कृति मंत्रालय द्वारा नई दिल्ली में 3 जून से 7 जून के बीच यह अंतर्राष्ट्रीय शिमला समर फेस्टिवल 2019 का आयोजन किया जाएगा और यहीं पर बुंदेली नृत्य की प्रस्तुति मध्य प्रदेश की तरफ से दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, शहीदों के बेटे और बेटियों की छात्रवृत्ति में कितना इजाफा किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है बेटों की छात्रवृत्ति में 25% और बेटियों की छात्रवृत्ति में 33% का इजाफा हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा किया गया है। दोस्तों, अब शहीदों के बेटे को बाईस, दो हजार रुपए की जगह पच्चीस रुपए दिए जाएंगे और बेटी को 2250 की जगह 3000 रुपए छात्रवृत्ति दी जाएगी। दोस्तों, आतंकी और नक्सली हमलों में शहीद पुलिसकर्मियों के बच्चों को भी इस छात्रवृत्ति के दायरे में रखा गया है। दोस्तों, हर साल 500 पुलिसकर्मियों के बच्चों को यह छात्रवृत्ति दी जाती है। तो आपको याद रखना है 25% और 33% बेटे और बेटियों की छात्रवृत्ति में इजाफा किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रदेश में नॉलेज कॉरपोरेशन का गठन किया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है मध्य प्रदेश। हाल ही में मध्य प्रदेश में नॉलेज कॉरपोरेशन का गठन किया जाएगा, ऐसा संकेत हमारे मुख्यमंत्री कमलनाथ जी ने दिया है। दोस्तों, उच्च शिक्षा की मजबूती और कौशल विकास की गुणवत्ता को बरकरार रखने के लिए मध्य प्रदेश में नॉलेज कॉरपोरेशन लिमिटेड का गठन किया जाएगा। दोस्तों, अब बात आई है मध्य प्रदेश की, तो आपको मैप में मध्य प्रदेश के बारे में बता दें। मैप में ये जगह मध्य प्रदेश को दर्शाती है। मध्य प्रदेश की स्थापना 1 नवंबर 1956 में की गई थी। गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं कमलनाथ और मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल। तो दोस्तों, इतना आपको मध्य प्रदेश के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश में नरेंद्र मोदी जी और तिरंगे झंडे का लेजर शो कराया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है यूएई। यूएई में नरेंद्र मोदी और तिरंगे झंडे का लेजर शो कराया गया है।
दोस्तों, यूएई की अबू धाबी में तेल कंपनी एडनॉक के मुख्यालय में छिहत्तर मंजिला इमारत पर मोदी और तिरंगे झंडे का लेजर शो कराया गया है। आपको याद ही है, हाल ही में हमारे देश के प्रधानमंत्री बने हैं नरेंद्र मोदी जी और इसी के लिए यह लेजर शो कराया गया है। दोस्तों, अब बात आई है यूएई की, तो आपको मैप में यूएई के बारे में बताएं। मैप में ये जगह यूएई को दर्शाती है। यूएई की राजधानी है अबू धाबी, करेंसी है दिरहम और राष्ट्रपति हैं खलीफा बिन जायद अल नाहयान। तो इतना आपको यूएई के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस महिला ने पहली बार हॉक जेट उड़ाया है? तो इसका सही ऑप्शन है मोहना सिंह ने। हाल ही में मोहना सिंह ने पहली बार हॉक जेट उड़ाया है। दोस्तों, मोहना सिंह ने हॉक जेट को ऑपरेट करने वाली वायुसेना की पहली महिला पायलट बन गई हैं। इन्होंने पश्चिम बंगाल के कलईकुंड वायुसेना स्टेशन में चार एयरक्राफ्ट के साथ हॉक जेट को उड़ाकर यह रिकॉर्ड बनाया है। इन्होंने 500 घंटे से ज्यादा उड़ान भरी है, जिसमें से 380 घंटे हॉक जेट को उड़ाया है। तो इतना आपको मोहना सिंह के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस सम्मान की स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में की गई थी? तो इसका सही ऑप्शन है महात्मा गांधी सम्मान। Madhya Pradesh में महात्मा गांधी सम्मान की स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में की गई थी। दोस्तों, आपको बता दें, महात्मा गांधी सम्मान गांधी दर्शन के अनुरूप सामाजिक कार्य करने वाले को दिया जाता है। दोस्तों, आप कुछ और Madhya Pradesh के ये सम्मान आपको दिख रहे होंगे, आपको इनके बारे में भी बता दें। तानसेन सम्मान की स्थापना 1980 में की गई थी और यह सम्मान शास्त्रीय संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है। लता मंगेशकर सम्मान की स्थापना उन्नीस सौ चौरासी यानी 1984 में की गई थी और यह सम्मान भी संगीत और गायन के क्षेत्र में दिया जाता है। दोस्तों, कबीर सम्मान की स्थापना उन्नीस सौ सतासी यानी 1987 में की गई थी और यह सम्मान नई भारतीय कविताओं के क्षेत्र में दिया जाता है। तो इन चारों सम्मान के बारे में याद रखना है दोस्तों, एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, अब बात करते हैं प्रीवियस डे के क्वेश्चन की। हाल ही में किस शहर में दो गांवों को टूरिस्ट विलेज बनाया जाएगा? तो उसका सही ऑप्शन था मांडू। मांडू में दो टूरिस्ट विलेज बनाए जाएंगे।
और इन दोनों गांवों के नाम हैं मालीपुरा और लंबा तालाब। अब बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन ऑफ द डे की। तो आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस एयरपोर्ट को इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दर्जा मिला है? तो इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में दें, हम आपके आंसर का इंतजार करेंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर madhya pradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। दोस्तों आप महीने में कम से कम दो पेड़ अवश्य लगाएं पर्यावरण को देखते हुए। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।